नमस्कार बच्चों मेरा नाम प्रदीप सिंग भाटिया है और आज मैं आपको ग्यारवी कक्षा के अर्थ शास्त्र का आठ्वा अध्याय आधारिक संरचना पढ़ाऊंगा आधारिक संरचना का अर्थ आधारिक संरचना को इंफ्रास्ट्रक्चर कहते हैं प्रते एक अर्थव्यस्ता कोई भी हो चाहिए विक्सित अलफिक्सित विकास शील कोई भी अर्थव्यस्ता हो वह है प्रमक रूप से आधारिक संरचना पर निर्भर करती है आप जानते होंग आप समझते होंगे भारत में कई राज्ये अन्य राज्यों से काफी हद तक विक्सित हैं जैसे हरियाना, पंजाब, यह राज्ये कृषी शेतर में काफी हद तक विक्सित हैं दूसरी और गुजरात जोकी औद्योगिक शेतर में विक्सित हैं, महराश्य औद्योगिक शेतर तथा कृषी शेतर दोनों में ही विक्सित हैं इनके विक्सित होने का प्रमुख कारण इनकी आधारिक सनरचना है कई राज्य ऐसे हैं जिनकी आधारिक सनरचना बहुत सम्रिद्ध है वहाँ विज्ञान, परिवहन, संचार, क्रिशी सब सुविधाएं उपलब्ध है आधारिक सनरचना एक ऐसी सहायक प्रणाली होती है जिस पर आधुनिक उद्ध्योग तथा क्रिशी व्यापार की प्रणाली निर्भर करती है आधारिक सनरचना उत्पादन के सभी साधनों की उत्पादक्ता को बढ़ा कर तथा इससे लोगों के जीवन की गुणवत्ता में सुधार लाकर देश के आर्थिक विकास में योगदान देती है आधारिक सनरचना से अभी प्राय उन मूल भूत सहायक धांचे से हैं जो एक अर्थिएस्ता में विभिन प्रकार की सेवाएं प्रदान करने के लिए बनाई जाती है आधारिक सनरचना का उत्पादन प्रक्रिया में बहुत बड़ा योगदान होता है आधारिक सनरचना के अंतरगर जैसे की मैंने आपको बताया परिवहन, बिजली, संचार, बेंकिंग, शिक्षा, स्वास्त, कई शेत्र आते हैं इन सभी शेत्रों में मिल जुल कर जो भी विकास होता है वही आधारिक सनरचना के प्रारूप को बनाता है आधारिक सनरचना दो प्रकार की होती है एक आर्थिक और एक सामाजिक आर्थिक आधारिक सनरचना और सामाजिक आधारिक सनरचना को अंतर के द्वारा हम समझते हैं आर्थिक आधारिक सनरचना प्रत्यक्ष रूप से आर्थिक प्रणाली को समर्थन देती है और आंतरिक रूप से आर्थिक प्रणाली की सहायता भी करती है दूसरी ओर सामाजिक आधारिक सनरचना और प्रत्यक्ष रूप से आर्थिक प्रणाली को समर्थन देती है वैसे अगर हम देखें तो सामाजिक और आर्थिक सनरचना दोनों ही एक दूसरे पर पूर्णो रूप से निर्भर करते हैं आर्थिक आधारिक संदचना के अंतरगत उर्जा, परिवहन और संचार आता है वहीं दूसरी ओर सामाजिक आर्थिक संदचना के अंतरगत शिक्षा, स्वास्त, निवास यह सब आते हैं अच्छा लोगों का रहन सेन, लोगों को साफ सुथरा पानी मिलना, लोगों के रहन सेन में सुधार होना, यह सब सामाजिक संदचना के अंतरगत आता है आर्थिक आधारिक संरचना आर्थिक संसाधनों की गुणवत्ता में सुधार भी लाती है और इस परकार उत्पादन को बढ़ावा देती है जबकि दूसरी और सामाजिक आधारिक संरचना मानविय संसाधनों की गुणवत्ता में सुधार लाती है मानविय संसाधनों की गुणवत्ता में सुधार लाने के लिए उनके स्वास्त पर उनकी शिक्षा पर उनके रहन सेहन के स्तर में सुधार लाना आवश्यक है यदि लोगों को शिक्षा अच्छी मिलेगी लोगों का स्वास्त अच्छा होगा तो नियमित रूप से मानविय संसाधनों की गुणवत्ता बढ़ने से उत्पादन उत्पादक्ता उत्पादन की ख्षमता में व्रिध्धी होती है और ये कहीं न कहीं आधारिक संदचना को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करता है मानव शक्ती की कुशलता में सुधार लाना आर्थिक आधारिक संदचना की प्रक्रिया के द्वारा भौतिक पूंजी के स्टॉक को बढ़ावा मिलता है क्योंकि आर्थिक के अंतरगत तो हम सिरफ मानविये संसादनों के अतिरिक्त जितनी भी चीजें हैं उन्हें देखते हैं चाहे वैपरिवन है चाहे दूर संचार है क्रिशी है यह सब आर्थिक आधारिक संद्चना के अंतरगत आते हैं और इनमें विकास होने से कहीं न कहीं भौतिक पूंजी का स्टॉक भी बढ़ता है वहीं सामाजिक आधारिक संरचना के अंतरगत मानविय पूंजी का स्टॉक बढ़ता है आर्थिक आधारिक संरचना के द्वारा आर्थिक सम्रिद्धी की प्रक्रिया को बढ़ाया जाता है जबकि सामाजिक आधारिक संरचना के द्वारा मानविय विकास की प्रक्रिया को बढ़ाया जाता है सामाजिक आधारिक संरचना कहीं ना कहीं मानुवे संसाधनों के विकास पर बल देती है आधारिक संरचना का एक देश में बहुत अधिक महत होता है प्रते एक देश जो विक्सित होता है वे कहीं ना कहीं आधारिक संरचना पर ही निर्भर करता है आधारिक संद्चना यदि किसी देश की अच्छी होगी तो उस देश में उत्पादन में वृद्धी होगी किसी भी देश की उन्नती और विकास वहां के कृषी और ओद्योगिक उत्पादन पर प्रत्यक्ष रूप से निर्भर करता है कृषी उत्पादन को बिजली साख साख अर्थात रिन परिवन सुविधाएं इन सब के आवश्यक्ता होती है जिन में कोई भी कमी होती है तो इसका सीधा बुरा प्रभाव कृषी उत्पादन पर पढ़ता है इसी प्रकार ओद्योगिक उत्पादन के लिए मशीन, ऊर्जा, बैंकिंग, बीमा, परिवहन, रेलवे, सडक संचार आदी के आवश्यक्ता होती है और यह सब ही सुविधाएं कृषी तथा ओद्योगिक उत्पादन को बढ़ाने में सहायक होती है अगला आता है रोजगार में व्रिद्धी आधारिक संचना के कारण कहीं न कहीं देश में श्रम शक्ती को रोजगार उपलब्ध होता है एक अर्थवेस्ता की आधारिक संचना जितनी अधिक विक्सित होगी वहाँ विविन शेत्रों में लोगों को रोजगार के अफसर प्रदान होंगे जैसे क्रिशी शेतर में और द्योगी शेतर में परिवहन में बैंकिंग में यह सबी आधारिक संचना के ही प्रमुख घटक हैं प्रत्यक्ष निवेश एक विक्सित आधारिक संचना निवेश को भी आकर्षित करती है आप देखेंगे यदि भारत में संचार की सुविधाएं परिवहन की सुविधाएं अच्छी होंगी तो कहीं न कहीं विदेशी कंपनिया भारत में प्रत्यक्ष निवेश करेंगी उद्योग लगाएंगी जिससे भारत में रोजगार के अफसर बढ़ेंगे भारत में उत्पादन का स्तर बढ़ेगा किसी भी नई कमपनी को नई फर्म को अगर एक देश चाहता है कि वह यहां आकर उत्पादन करें रोजगार प्रदान करें तो इसके लिए सरकार को देश को आधारिक सनरचना पर बहुत अधिक व्यक करना पड़ता है यातायाद, परिवहन, संचार यह सुविधाएं एक सरकार को उपलब्द करवानी पड़ती है और इनी सुविधाओं को देखते हुए विदेशी कमपनिया देश में निवेश करती है घरेलू कमपनिया देश में निवेश करती है बिना आधारिक संचना के कोई भी देश अपने यहाँ विदेशी कमपनियों को बुलाने में अगरसर नहीं हो सकता भारत में विदेशी कमपनिया निवेश करने के लिए प्रोथसाहित तभी होंगी जब उन्हें भारत में आधारिक संचना पूर्ण रूप से विक्सित दिखाई देगी अब मान लीजिए विदेशी कमपनिय भारत में आकर उत्पादन करती है परंतु उसे जितनी उर्जा जितने कच्चे माल की आवश्यक्ता है उतना कच्चा माल नहीं मिल पाता उतनी उर्जा प्राप्त नहीं हो पाती तो वह उत्पादन नहीं कर पाई बाजार के आकार में व्रिद्धी बड़े पैमाने पर उत्पादन तभी संभव है जब बाजार का आकार बड़ा होता है आधारिक संरचना बाजार के आकार को बढ़ावा देती है बाजार के आकार में वृद्धी प्रमुक रूप से विक्सित यातायात और परिवहन पर ही निर्भर करती है अर्थविवस्था में उत्पादक उपभोगता कई खितर होते हैं यह सभी खितर कहीं न कहीं बाजार पर निर्भर करते हैं आधारिक संरचना विक्सित होने पर उत्पादन बढ़ता है उपभोगताओं को नई नई वस्तुएं प्राप्त होती हैं उत्पादक को उत्पादन करने में प्रोटसाहन तभी मिलता है जब उसे उत्पादन से संबंदित सभी सुविधाएं समय पर मिलती रहें यातायात, परिवहन, बिजली, कच्चामाल, कोईला, इंधन यह सभी सुविधाएं उत्पादन के सभी साधन उसे समय पर मिलते रहेंगे तो वह उत्पादन के स्तर में वृद्धी कर पाएगा और कहीं न कहीं प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप से संपून बाजार का विकास होगा संपून बाजार में वृद्धी होगी अब हम पढ़ते हैं भारत में आधारिक संद्चना की क्या अवस्था है परपरागत रूप से हम मानते हैं कि केवल सरकार ही देश की आधारिक संद्चना के विकास के लिए जिम्मेदार है मतलब एक देश में अगर आधारिक संद्चना यानि कि उस देश के इंफ्रास्रक्ष को बनाना है तो केवल सरकार ही व्य करेगे जितने भी यातायाथ के लिए हाईवे बनते हैं इन पर सरकार द्वारा व्य किया जाता है परंतु वास्तव में यह पाया गया है कि आधारिक संद्चना में सरकार का निवेश और परयाप्त है सरकार सभीक्षेत्रों में इतना अधिक वे नहीं कर सकती कई वर्ष पहले तक तो सभीक्षेत्रों में सरकार द्वारा ही वे किया जाता था जैसे बड़े-बड़े बांध बनाना एक राज्य से दूसरे राज्य के लिए सडके बनाना बिजली उद्योग इन सब में सरकार द्वारा ही व्यक किया जाता था परन्तु धीरे धीरे निजी शेत्र निजी कम्पनिया भी सार्जनिक शेत्र के साथ साजेदारी में आधारिक संदचना के विकास में बहुत महत्पून भूमी का निभा रही है हम सकल घरिलू उत्पात का केवल पांच प्रतिशत ही आधारिक संदचना में निवेश करते हैं केवल पांच प्रतिशत यह प्रतिशत बहुत कम है अगर यह प्रतिशत अधिक होता आधारिक संदचना पर व्यक किया जाता तो कहीं न कहीं आज भारत बहुत जल्द विक्षित अर्थवेस्ता बन जाता भारत के अधिकतर लोग गाउं में रहते हैं तथा ग्रामीन आधारिक संदचना की स्थिती अभी इतनी अच्छी नहीं है गाउं में महिलाएं उर्जा की आवशक्ता की पूर्ती के लिए लकड़ी घांसफूस गोबर आधी का प्रयोग करती हैं हालां कि धीरे धीरे सरकार द्वारा कई ऐसी योजनाएं बनाई गई हैं लागू भी की गई हैं कि ग्रामीन शेत्रों में उर्जा की उपलब्धता के लिए लकड़ी घांसफूस इन सब का प्रयोग ना हो क्योंकि इनके प्रयोग से कही ना कही श्रम शक्ती का नुकसान होता है लोग बिमार होते हैं फिर भी सरकार द्वारा इतनी योजनाएं बनाने के बाद भी ग्रामीन शेत्रों में उर्जा की पूर्ती नहीं कर पा रहे हैं उर्जा एकत्रित करने के लिए पानी के लिए तथा अन्य मूल भूत आवशक्ताओं की प्राप्ती के लिए गाउं में आज भी लोगों को बहुत लंबी दूरी तै करनी पड़ती है गाउं में आज भी मूल भूत आवशक्ताएं उतनी उपलब्द नहीं है जितनी शहरों में अब मैं आपको उर्जा के बारे में पढ़ाता हूँ उर्जा किसी भी देश की आधारिक संद्चना का एक महत्पून तत्व होता है वास्तव में उर्जा उत्पादन क्रिया की जीवन रेखा है यह उद्द्योगों, क्रिशी और अन्नेक शेत्रों में बहुत महत्पून किरदार निभाती है उर्जा के कई स्रोत होते हैं जैसे वानिज्यक स्रोत, गैर वानिज्यक स्रोत, परमपरागत स्रोत, गैर परमपरागत स्रोत उर्जा के व्यवसाइक स्रोत और गैर व्यवसाइक स्रोतों को हम उर्जा के पारमपरिक स्रोत भी कहते हैं सबसे पहले हम वानिज़िक सुरोत के बारे में पढ़ते हैं उर्जा के वानिज़िक सुरोत के अंतरगत कोईला, पेट्रोलियम, बिजली, प्राकरतिक गैस इत्यादी आते हैं इनका प्रियोग प्रमकुरूप से कारखानों में फर्मों में उत्पादन क्रिया के लिए किया जाता है तथा इन्हें बाजार में खरीदा और बेचा जाता है कही ना कही पेट्रोल, कोईला, बिजली यह भी अपने आप में बड़े बड़े उद्योग हैं जिने निजीक शितर अपने लाप को अरजित करने के लिए संचालित करते हैं तथा इनका प्रियोग करते हैं इनमें नई-नई क्रियाएं करने के लिए वेय करते हैं इने खोजने पर वेय करते हैं क्योंकि इनसे बहुत अधिक लाप भी प्राप्त होता है और यह कही ना कही उत्पादन में योगदान भी देते हैं अगला आता है गैर वानिज्य स्रोत इसके अंतरकर लकडी क्रिशी अफशेश यानि घांस फूस वगएरा सूखा गोबर भूसा आदी आते हैं मुख्य रूप से इनका प्रयोग गरामीट शेत्रों में गाउं में घरेली उदेश्यों की पूर्ती के लिए किया जाता है इंधन के लिए लकडी क्रिशी अफशेश गाउं के लोगों को निशुल्क वस्तों के रूप में ही प्राप्त होते हैं इसके लिए गाउं के प्रयोग इन्हें बाजार से खरीदते नहीं हैं यहें इनका प्रयोग अपनी घरिलू आवश्यक्ताओं को पूरा करने के लिए करते हैं उर्जा के वानिज्यक स्रोत समय के साथ समाप्त हो जाएंगे जबकि गैर वानिज्यक स्रोतों का पुन नवीनी करण हो सकता है लगबग साथ प्रतिशत भारत्य परिवार अपनी घरिलू आवश्यक्ता को पूरा करने के लिए परमपरागस रोतों पर ही निर्भर है अब आता है परमपरागस रोत यह वैस रोत है जिनकी हमें जानकारी है और जिनका प्रियोग बहुत अधिक लंबे समय से हो रहा है जैसे कोईला, पेट्रोलियम, प्राकर्तिक गैस, बिजली वर्तमान समय में भारत में उर्जा के कुल उभोग का लगबग 65 प्रतिशत वानिज्यक उर्जा से पूरा होता है जिसमें कोईले का अनुपाद सबसे अधिक है जो की लगबग 55 प्रतिशत है इसी प्रकार प्राकर्तिक तेल जिसका 31 प्रतिशत भाग है प्राकर्तिक गैस का योगदान 11 प्रतिशत है जबकि जल उर्जा का योगदान लगभग तीन प्रतिशत है अंत में आता है गैर परमपरागत सुरोत यह अब भी प्रयोग की अवस्था में है इन्हें अभी भी प्रयोग में लाने की कोशिश की जा रही है यह अभी भी पूर्ण रूप से विक्सित नहीं हुए है और बहुत कम सीमा तक इनका प्रयोग किया जा रहा है जैसे सौर उर्जा, पवन उर्जा, बायो गैस इनका उप्योग अभी इतना अधिक अर्थवेस्ता में नहीं हुआ है क्योंकि इनके विकास की अभी भी बहुत अधिक जरूरत है तो बच्चों आज हमने आधारिक सन्रचना के बारे में पढ़ा हमने जाना कि किसी भी देश की विकास के लिए आधारिक सन्रचना कितनी आवश्यक है और आधारिक संदचना किन-किन चीजों पर निर्भर करती है हमने उर्जा के विविन शेत्रों के बारे में भी पड़ा अभी आधारिक संदचना में विद्यूत और स्वास्त यह दोख्षेत्र भी आते हैं कोई भी देश की आधारिक संदचना कहीं न कहीं उस देश के स्वास्त और विद्यूत पर भी निर्भर करती है और जिसका एक महत्पून योगदान होता है इस अध्याय के अगले भाग में मैं आपको विद्यूत तथा स्वास्त के बारे में पूरो रूप से जानकारी दूँगा आशा करता हूँ आज आपको आधारिक संदचना के बारे में अच्छे से ग्यात हुआ हुगा नमस्कार करता हुआ हुआ है